तो कैसे हैं आप लोग शुट्यूब चैनल का नाम-व्याद नीए इन्हों ने कुछ बताया था लेकिन इन्हों का नाम याद ने इस भाई सामने मेरी इतनी हल्प कर आ और भी वंदोंया कि जैसे मनलों कोई दूसरे बंदे का बेस है नहीं लुक जत्वंë ऐसे इनका अपना बेस है तो इन्हों नहीं कहा करा अपने वेस का भी टर्फ मेरे को दे रखा है वाँ-बाय इतना भी ट्रस्ट नहीं करना चाहिए टीग है में उनके लिए एक बात बो ओ ठीक जैसे गलती यह हुई कि उहां पर और भी बहुत जादा घर बन गए थे और उहां पर आपाना थोग सा मुस्कील हो रहा था तो मैंने आरजे भाई से बोला कि आरजे भाई ने पहले क्या बताया कि इनके भाई वहां पर कुछ ऐसा हुआ है कि बहुत सारे ऐसे बंदेज इन्होंने अपना अपना बेस बना लिया और बेस के सारे समान लेके गाइब कर दिये और मुस्से भी यह गलती हो गई थी आपको पता है कल की वीडियो में ठोसा पासवर्ड बगेरा दिख गया था तो उसका रण हो सकता मेरी भी सबसे बड़ी गलती रही ठीक है कि आरण अब हमारे पास जादा टाइम नहीं बचा था कि मतलब टाइम इतना कम है गाइज कि मतलब बेस बनाना है और इसको अपग्रेड करना है तो वो सारी चीज़ आपके भाई ने कर लिया है ठीक है उसके लिए डॉन्ट परे और यहां पर देख सकते हो कि मतलब अपने आड़ अमित्तिबारी भाई को और मैं एक चीज़ बता दूँ गाइस जिसको फर्स ऊट ऑट एक बार मिल गया तर ऐसा कोई बात नहीं कि उन्हें दुबारा से नहीं मिलेगा ठीके अमित्ति वारि भाई को मैं एक पहले भी दे चुका हूं और इस बार भी जाता है यूदक देखो भाई जो पहले बार में कमेंट करा तो उनको मैं ज़रूर से दूँगा हर एक वीडियो में दूँगा चाहे उन बंदे को चाहे जितनी बार भी मिले ठीके तो आप जरूर से कमेंट करना और second sort out जाता है अभिनाव स्रिवास्तव भाई को और third sort out जाता है सन्नी गुपता भाई को आप सभी लोगों को बहुत बहुत सुक्रिया गाइज कि आप सभी लोगों ने इतना support प्यार दिखा रहे हैं और इसी तरब बनाए रगना आप देख सकते गाइज की जगा तो बहुत ही अच्छा है यह देखो यहां पर अपना वोट वगेरा भी खड़ा है ठीक है हम चाहे तो यहां से आराम से नदी वगेरा का सैर वगेरा आप कर सकते हो समंदर का नजारे का मज़ा ले सकते हो ठीक है अपना बेसिक हमने तकली आरा वगेरा मैं मतलब उधर कभी गया हूं नहीं हूं तो इसलिए उतना बढ़ी हैं से पता भी नहीं आई यह जो मैं इस बॉक्स जो दिखा रहा था उससाम में केबिनेट है आप देख सकते हैं मैप में देख सकते हैं कि 5-6 केबिनेट हमारे बेस के 4 तरफ लगी हुई है ठीक है अब इस एरिया को बनाने का क्या जरूरत था गई वो आपको हम बाद में बताएंगे कि आखिर आपके भाई ने इस एरिया को क्यों बनाया तो सबसे पहली बात गई कि हमने अपने बेस को तो बना लिया और बहुत ही कम समय में अपने बेस को तयार करा है करीब 2-3 गंटे में अपने बेस को फूल रेडी कर लिया था हाँ बाकी आप देख रहोंगे कि दो ही पार्ट हमने अपग्रेड वगेरा करा है और यार बहिकल का भी तेल खतम होगे मैं सुझा कि थ्वास है यहां पर चला के दिखाओंगा लेकिन कोई ना तेल खतम होगे कोई बात यह देखो हमने दो ही फ्लोर को अभी तक अपग्रेड करा है बाकी अंदर से हमने फुल टू एस्टील कर दिया उसके लिए टेंसन वाली बात नहीं है ठीक है यहां पर देख सकते हैं अपने बहुत सारे फ्रेंड बगेरा सोय पड़े हैं यह देख लो और बहुत सारे लेगा ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास बहुत सारी चीज़ों के अभी कमी है ठीक है क्योंकि हमारा बेज जो लूटा था ना तो उसमें बहुत सारे समान बगेरा चले गए थे और सी जिनको मैं पहले सुरू में बताया था क्रेसी जी भाई जिन्हों कि अ जादा ही फार्म करा इन सब भी लोगों को एस पेसली में अपने कम्यूटी पोस्ट में सोट आउट डूंगा नेक्स वीडियो के ठीक है और यहां पर देख सकते हैं यहां पर क्यों नाम का बंदा ना बंदी क्या है पता नहीं हलक है और भी बहुत सरा यहां पर हैं ठीक है एक है रोहित नाम का बंदा इन सभी भाईयों ने बहुत अच्छा खासा फार्म कराया अपने बेस के लिए तभी हम लोग 2-3 घंटे में इतना कुछ कर सके गई ठीक है क्योंकि अब रेट टाइम जब सुरू हो जाएगा तो भाई अपने को बहुत जादा प्रोबलम होने भाली है ठीक है आप देख सकते हो ओनली 73 हावर अभी बचे हुए अपने को 71 हावर में रेट टाइम शुरू हो जाएगा जबकि फुल फिनिसिंग रेट उस समय होना शुरू हो जाएगा यहाँ पर आठ जे सुरिया भाई मतलब इनका सुक्रों गुजारों यार अगर यह नहीं रहते तो भाई मतलब अपना बेस का बच पाना मुस्किल था बन पाना भी मुस्किल था यार कि इतना बड़ा बेस किसी अकेले बंदा कोई भी नहीं बना सकता इसको केवल हमने आठ जे सुरिया भाई और हमने दो ही बंदे ने मिलके पूरे बेस को डिजाइन करा है जो बाहर वाला आपने जो बॉंडरी देगा लगाई उसका एक ही खास चीजों के लिए बनाया क्योंकि देखो मैंने नीचे बिंडो लगाया कि नीचे साम फाइट ले सकें उपर डोर इसलिए लगाया गाई कि हमें मतलब जितना डोर में खरच होगा गाई बूड उतना ही उसको सेलिंग में खरच होटा ठीक है लैडर से प्रोटेक्ट करने में बनाता तो उससे बढ़िए डोर लगा दो कि उपर बंदा सीड़ी ना लगा सके ठीक है अरे यार क्या मस्ती कर रहे है ये लोग यार मैं को उपर छट पे जाना है यार ये लोग देखो क्या कर रहे है कुसरा रहा है कि मैं Formula सब्वर्ट टो प्लड़ा दूगा एकश्च अमप मैरे पैस संथ एकंट की रेस्पी वह को पता नहीं है नहीं मैंने मैं तरगे को बता रहा है कि एकंट में जान सब लोब जिसका जो मना रहा थो उट वह सरे बंदे वह रेश्बी निकाले जा रहे थी सब्सक्रीन भाल ही मुद रेस्पीत कंसे पर Paci क्योंकि भाई मैं खुर रेगुलर और नहीं आप पाता है इसलिए मैंने वोला था आर्जी सुरिया भाई कि आप निकाल लो और एक जो और जो बंदा देखना कि और आये लगा था एक उनको बोलना निकालने के लिए यहां पर देख सकते हैं कि अपने पास कुछ चीज़ों क अभी भी कमी है ठीक है एक एक बंदा था जो मुझे बोल रहता है इनके भाई आके कैनोन ले लो दो से स्टील दूगा और पता नहीं यार फिर वो बंदा कहा चला गया फिर मतलब मिला नहीं दुवारा था इसलिए मैंने उसके बारे में फिर मैंने उनसे कैनोन भी नहीं ल खान दूं ठीक है इसे ट्रों में तेल बहुत चान रखाता यार इसलिए मैं यूज नहीं करताए आप आपने बहुत सारी वीडियो में देखा ओगा मैंने आज ही ड्रों नहीं खरीदा वह बहुत जाब पार ताइम होचुगा, लेकिन फिर भी मैं यूज नहीं करता है या प्रड़ी कर देते हैं ठीक है और उसमें काम आ जाएगा बॉम बगेरा बनाने में लेकिन कोई ना अभी हम बना ले थे क्योंकि अभी अपने को एक जरूरत है गलाइडर और ड्रोन की ठीक है वो सकता है जब इनेमी से अटैक बगेरा करें इनेमी तो अपने को काम आ जाए औ अच्छा मैं आपको बाद में दिखाता हूँ मैं किसी से पूछता हूँ आठ जे सूरिया भाई का साथ पास लगाया होगा तो मैं उनसे पूछ के आपको दिखाता हूँ उसका पास पहले मैं को थोड़ी से श्टील चाहिए तो मैं श्टील लेता हूँ और एक ड्रोन और यह बना देते हैं ग्लाइडर हाई यह दोनों तो मैंने बनने में डाल दिया गया यह वाकिए श्टील में अभी इसी में डाल देता हूँ और इस्टोन आइरन रहने देता अपने पास ताकि उपर में अपग्रेड कर सके मैं इसको मार के पूछ रहा हूँ पासवर्ट तो नहीं आप आ रहा हूँ ठीक है भाई तो उसके लिए सौरी यार ठीक है बाकी देखता हूँ आपके भाई के पास जैसे कोई अच्छा सब होना आ जाता है तो फिर यार मस्क सबके साथ मिलकर डिस्कॉर्ड पर बात करते हुए खेलेंगे कोई दिकत वाली बात नहीं है आई लगाई डालेंगे कोई दिकत वाली बात नहीं है अब आकी मैं यहां पर थर्ड फ्लोर आपको दिखा दू जो कि हमारा सूटिंग एरिया के साथ में फटनेंस एरिया भी है यह देख लो इसमें अभी समान बगेर जो भी मैटेरियल लाए थे बंडो लोगों ना उन सबने डाल रखा है कि यह सारे चीज रेड़ी हो जाए तो जो चीजे बच गए ठीक है उनसा फटक से अपग्रेड कर देंगे बिना देरी किये जैसे अपग्रेड हो जाता है और उस समान कहां गिया यार बंडे के पास तो पहुत सारा समान था गया ओके इसमें भी कुछ नहीं य ठीक है अपने पास तीन चार लूट रूम है एक फर्नस रूम है अब 215 अई अब डिया हूँ बंदे लोगों को रहने के लिए और नीचे कैनोन लगा देंगे गाइस तो एक काम करेंगे कि वहां का पास बदल देंगे कि पता चला अपने बंदे आके मर रहे है कैनोन से अब बुलेट जा रही ठीक है तो इने में इसे कोई क्योंकि देखो गाई इस बेस में एक बेस में चारी बंदे को हम टर्फ दे सकते तो नीचे वाला पास हम चेंज कर देंगे ताकि आप लोग ना मर ओ भाई यहां रहा यार मैं वही तभी सोचो आयरन अपना कहां चला गिया सारा कुछ लोग बोल रहे थे कि इनको हमने आयरन लाया लेकिन फार्नेस में नहीं जगा था तो हमने बॉक्सेज में रग दिया आप चलो गाई अरे भाई यह तो उपर से छलांग मार दिया ओ भाई इन्होंने दो दो लैडर एक साथ खोल रहा यार ओ भाई यार नहीं नहीं गलती मैंने कि इस भाई ने उपर के लैडर खोला नीचे आए अब मैंने यहां वाली लैडर खोल दी वो पूरा यह नीचे आ यह देखोगा यह अपना खाली एरिया है ठीक यहां पर भी बेट बगेरल लगा सकते एक्स्ट्रा अपने बंदे लोगों के लिए और यह जो रहा वाई यह जो कैम्प करते हैं जो रूपी बगेरल लगा लेते हैं उनके लिए यह अपना रखाए स्नाइपिंग के लिए इ ग्लाइडर में ओयल नहीं है एक काम करते हैं पहले इन से मैं कुछ लैडर ले ले तो वो सुरिया भाई बोल रहे थे इनके लैडर ले लो और स्टील लाइडर सब जगा लगा दो ताकि कोई बंदा इसली हमें रीड ना कर सके ठीक है तो मैं सब जगा देता हूं और इसमें मतलब बहुत सारी चीज़ है जिसकी रेस्पी बगेरा नहीं निकली तो बहुत सारी चीज़ है मैं इहां से एक क्या करता हूं पहले कुछ समान ले लता हूं जैसे कि इनफिरियर फ्यूल हो गया मैं को तो इस बूड भी चाहिए या ताकि मैं ऊपर में कुछ ठीक कर सको तो मैं थो सबूड भी हां से निकाली लेता हूं यह रहेगा और एक काम करते हैं इहां भी होगा यार इसमें पड़ा हूँगा ओए लगा दोनों ले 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 तो होई गया इतना बुड काफी अपने लिए कुछ मैंने ड्रोन में डाल दिया बूड यह दे वह डिजाइन क्या होगा मैं बता रहा हूं तो उल्टा सीधा करके लगाएंगे जैसे कि यह इसका मुँ इधर खुलने वाला है ना तो इसको हम तो अगला जुड लगां उसको उल्टा मुझ से लगाएंगे ताकि दोनों ले टर एक साथ भी खुला होरे तो कोई प्रॉब 죠. यह सही. चीज़ है. इसको भी हम उल्टा करके लगा देते हैं यह सही. पर कोड़ भी ढलते हैं यह देखो कोड़ भी डल गया अगली बार मैंने गलती से password धुको कर दिया था अपना बेस आता पुरह लूठ गाए है, अप किसी लिए नहीं लग रहा है मैं इसको बंद करने कोजिस कर रहा हूं उचल के लेकिन यह बंद होने वाला भी चीज़ नहीं एक काम करते इधर लाइडर लगा देती यह सही जगा रहेगा यह अपना इधर एक लाइडर लग जाएगा साइड में कोई दिकत नहीं हां पर हम रूप सेलिंग दें अरे सेलिंग भी नहीं लगारा ऌरे यार पहले वस लैडर को जाकर बंद करना होगा नहीं है और यह सेएलिंग को अच्छा हम बार में अफगरेड कर लेंगा चलो कोई बात नहीं ठीक है उपर करते हैं गाले खुलाओ बगेरा बहुत से प्रोचे US परदो हो गया ना तो इन सब एरिया को भी हम अप्ग्रेड कर देंगे कोई दिकत वाली बात नहीं अभी तो फिलाल अप्ग्रेड नहीं कर सकते एक काम करने हैं से एक हाब बोल आ एक गार्ड दोनों लगाते गाई ताकि हम उपर से भी बंदों से फाइट ले सके ठीक है प्रॉब्लम ना हो यार अपने को मलब फुल फाइटिंग एरिया चाहिए सूटिंग एरिया चाहिए और रहने की भी जगा चाहिए एक बेस को बनान इने मिए देखने वाले उनको पता ने चले ओव इधर यह लोग क्या कर रहा है आज शूरिया भाइट टॉक्सिक भाइए अभी सही रेड कर रहे है बताओ यह 71 हावर होने दो मैं इनको लिग देता हूँ यार अभी क्यों रेड कर दिया ओके कर रहे है ठीक है और भाई यह तो 71 हावर होने दो हाँ यह सही रहे है मैंने इनको लिग दिया है गाइस कि अभी फुल रेड नहीं हो सकता अभी मलब रेड कलर का बॉल बन जाएगा अगर आपने रेड कर रहा तो ठीक है मैंने इनको फिलाल तो बोल दिया कि भाई अभी मत रेड करो यार ने तो अपने बोम बगेरा सारे बेश्ट हो जाए तभी मैं सोच हूँ यार बोम इतने कम क्यों थे वहाँ पर यहाँ पर देखो जब मैं गलाइडर उपन करने आ रहा था न तो मैं गिर जाता हू नीचे इसलिए मैं यहाँ पर फ्रोटेक्शन लगा रहे तो ताकि हम गिरे नहीं नीचे बोले की यहाँ पर यहां पर लग सकता है कि गाड़ गाड़ लग जाएगा तो अपना काम बन जाएगा लग जाए ओके भाई यहाँ पर लग जा रहे हैं अरे बच गया यार गाड टूपर लग नहीं रहा चलो कोई ना गाईज इतना ओपर ठीक ही है कोई दिक्कत वाली ब लाइडर चलाते हैं ठीक है हो भाई यह क्या लाइग हो रहा है यार यह तो फॉड़ आप लेग होने लगा यार चैलो कोई नहीं होने दो कोई दिकत वाली बात नहीं यह देखो अभी हम लोग अपने बेस के पास है ठीक है इसलिए बेस्ट वास बड़ा हो गया इसलिए लेकिन अपना बेस तो दिखी जाएगा इतना तो है यह देख लोगाई अपना बेस कैसा बनाया है तो यह हमने शूटिंग के लिए बनाया ठीक है आई यह आपको अगले वीडियो में दिखाऊंगा जब कोई नहीं बगर आएगा ना हमसे फाइट लेने तो मैं आपको डि देखेंस के लिए ठीक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया चीज है आप जरूर से ऐसा एरिया बनाया करो अपने बेस में ताकि आप इजली डिफेंस ले सको मैं उपर छट पर ले जा सकते हो क्या ड्रोन को हाँ ले जा सकते और अरे और उचा ले जा सकते और टेन अथी तक ल दूर भी नहीं ले जा सकते ही एक प्रॉब्लम में यार ड्रोन की लेकिन थोड़ी से और ज्यादा दूरी बगेरा रहनी चाहिए तरी ड्रोन के साथ में चलो कोई ना गाइस ठीक है बस अपना बेस यह देख लो फुल रेडियो चुका है आप सिर्फ अपग्रेड की जरू